टीन मिनट में कलबुर्गी की तीन बड़ी खबरें एक बड़ा हाथसा होते होते टल गया डिजल से भरी लोड़े टैंकर और पानी की टैंकर के बीच वी टकर जिसमें डिजल टैंकर पलेट गई मौके पर पहुँची फायर बिगेट टीम पानी और केमिकल से बिखरे डिजल को आग लगने से बचा लिया गया इस हाथसे में किसी को कोई नुकसान नहीं पहुँचा गटना अवजलपूर रोड अडगिल गाओं के करीब भी है पुलीस अब जांच कर रही है इतिहाच चौक मालगती रोड पर बावली में 11 साल के हमजा के डूप जाने की खबर के बाद बड़ी संख्या में जमा हुए लोग फायर बिगेट की टीम वहां पहुँची दिन भर की कोशिश के बाद भी नहीं मिल पाई थी बॉड़ी नागुरा के गोता खोरों की टीम को बुलाया गया कुछी देर पहले मिली 11 साल के मासूम की बॉड़ी हलके के नगर सेवक नजमा ताहर ने बताया सुभा से चल रही थी कोशिश यूनिवर्सिटी पोलीस थाना की टीम तैसिलदार जिला अधिकारी से बात कर लगातार कोशिश की जा रही थी कि इस कालोनी के एक लोकल रेसिडेंस के जो हमारे मशाक साहब है उनके जो फर्जन हमजा बोलके जो हैं 11 या 12 साल के हैं उन्हों आज संडे रहने के हैसियस से बच्चे बच्चे खेलने के लिए खुला जेकर दिखने की वज़े से यह आये थे और बदखिस्मत ही समझो या अला उस बच्चे की खिस्मत में क्या लिखे मुखदर में वो तो हम नहीं बता सकते मैं इता ही बोलूँगा पब्लीक के बीच में आकर के बच्चा खेलने को आया था पायर सीलिप होकर इस बोडी में जा गया है तो मैं पैरेंट्स से पहले तो हमत रखने की उनको हमत दूँगा और यहां के लोकल रेसिदेंस को भी मैं अपनी हमत को बरखरार रखकर और उनके पैरेंट्स को आप साथ दे रहें यह साथ आप बरखरार रखिए क्यों ऐसे ट लेहाजा जो अफिशली यहां फैसलेडिज दे सकते आईसे एलेक्टेट रिपर्जेंटेट्टेट्टी की हैसे से वह आप दीजिए अलम्दिल्ला हम आपके साथ हैं जब तक आपकी बौडी रिसीफ नहीं होती हम आपके साथ हैं पिछले तीन दिनों से लापता था दस साल का मासूम आज घर के बाजू के ले आउट के हाउस में मिली है लाश तीन दिनों से धून रहा था परिवार लेकिन मासूम की कोई खबर नहीं मिली आज उसकी बौडी हाउस में मिली है घटना कलबुर्गी के कोटनूर डी ग्राम की है जहां शेकर की मौत हुई है